इसका छोटा भाई तेंथ में स्टेट में फरस्ट आया था बड़े बड़े प्रवड़ स्कूल से बड़ी एजुकेशन देने के लिए उसके घर पर आते थी दूसरे शहर होस्टल में रहना पड़ेगा यह तो अच्छे पढ़ने वाले बच्चों को हमारे स्कूल में लेते हैं आपके बच्चे के फ्यूचर को देखो ज्यादा मत सोचिए सिर्फ दो साल ही आग बंद करके खेलते खेलते निकल जाएंगे इसकी पड़ाई का पूरा खर्च्चा स्कूल उठाएगा आप सिर्फ लड़के को भेज़ दीजे प्लीज यह लोग सही बोल रहे हैं तुम क्या बोलती हो लक्षमी हमारे स्कूल के माओ, मेरे फ्रेंड्स यह सब छोड़के मैं नहीं रह सकता पहले तुम मुझे समझो दीदी दीदी तुम जैसा बोलोगी मैं वैसा ही करूँ तुम चाहती हो ना मैं डॉक्टर बन उनका बच्चा पढ़के बड़ा आदमी बने इसके लिए उसे बाहर भेज़ देते हैं इसकूल में बच्चों के बीच में कोई प्राब्लम हो गई जितने उमीद से बच्चे को भेजा था पढ़ने के लिए पर उसके लाश ही ख़़ा कि अधार करें आधार के बेटे के मरने के दुख में उनके माबाद दोनों ही मर गए और यह गाओं छोड़कर चलिए बच्चों को फूलों जैसा संबलना चाहिए नहीं तो ऐसे होता है हाँ इसने सब को खो दिया आपने उनसे प्यार किया है न सर इस उमर में प्यार ब्यार की बात करना अच्छा नहीं लगता मेरी बात का बुरा मत पनिये सर आप में किसी बात की कमी नहीं है आप प्यार क्यों नहीं करते जड़ी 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 करें निचे निचे उत्रोग निचे निचे उत्रोग तर टेक्टर टेक्टर टुपर सब्सक्राइब लिए नाइग जाओ जम्च विक्रता कर दोड़ीजे चलो बैट वाइट वाहना था सर्सारण नमस्ति सर्ट्ट्र शिक्षा में आचकल बहुत गोटाले हो रहे हैं तो अगली भी उसे रोकने की कोशिश कर रही है आज क्या वह यह बता सकते हैं सर प्रवेट स्कूल में सेंटर्स रखके बहुत गोटाले हो रहे हैं उसमें वन अब दमाल प्रैक्टिसेज ही वो है नियम के मुताबिक से एक्जाम शुरू होने से पहले ही स्कॉर्ट आने से पहले टीचर्स वन मार्क्स पॉस्चन के आंसर्स को बोर्ड में लिख देते हैं इस तरह के हरकते बहुत दिनों से चल रही आज़ा इसमें कौन-कौन शामिले बता सकते हैं इसके पीछे बहुत लोगों काहत है वो कोई भी हो किसी भी पत्पे क्यों नहों उसका परदाफाश करके रहूंगा कौन है उसका नाम अरून है सर न्यू जॉइनिंग है वह बैचलर है गया नई सर शादी शुदा है एक लड़का भी है शादी शुदा है और इतने हिम्द्ट क्योंकि उनकी पोस्टिंग अभी तक टे मदन पापा देखा आपने अगले दो सालों में रियल हेलिकॉप्टर बना दूंगा वेरी गुड लेकिन एक कौन सा मोटर है यह ना सर्वो मोटर सॉलिस्टेट एरोस्कोप सेंसर विंसेंडरल अभी में नहीं रहते हैं पर इसमें स्पेशली है आये सर अचानक आप हमारे मैं तेरे घर आने सकता क्या मुझे वफादार लोग और हिमध वाले लोग बहुत पसंद वैसे भी के बाद भी वफादारी और हिमध के साथ रहने वाले तो मुझे बहुत-बहुत पसंद थैंक्यूसर बैठे इसलिए तो तुझे मिलने आया च्छोटा-बड़ा को इनेना बेटा है इनका बेटा गॉर्णमें पढ़ता है आप तो कलेक्टर हो है पर माबाप क्या करते हैं गाव में खिती बढ़ी करते हैं अच्छा इसलिए अच्छे से परवरिश की है तुम्हारी अच्छा आदमी से शादी हुई तुम्हें तो 10-15 बच्चे पैदा करना चाहिए क तुम्हारी न्यूज देखी मैंने टीवी भर हिम्मत के साथ आटो में जाके पकड़ा उनको गाड़ी को स्टार्ट करके जाने से पहले ही इनफॉर्मेशन वहाँ चली जाती है बिटा एक कॉफी मिलेगी गर्म कॉफी क्यों नहीं अभी लेक्या चीनी थोड़ी कम ही डालन कुछ लोग मुझे ढूंटे हुए आएंगे खुद के उपर भरोसा है जरूर है भगवान की मदद मिली तो सब अच्छे से होगा भगवान की फिर भी थोड़ा सम्हाल के रहना क्योंकि इस शहर में हद से जादा प्रश्टाचार फैला हुआ है सभी गाउं में रहकर आया ह सभी खत्रों से खेलाओं सर कच्छवा भी 200 साल जिन्दा रहता है डर की जिन्दगी जीने से एक मिनिट भी जीए तो उसमें एक सुकून होना चाहिए और वफादारी होनी चाहिए तुम्हारे जैसा आदमी तो सौ साल नहीं हजार साल जीना चाहिए क्या बोल रहा है कादि भविश्य में तू तेरे पिता की तरह कलेक्टर बनना चाहिए अरह बाप बात हुई गया हुआ है अब बाइग सर्व बॉर्निंग सर्व बॉर्निंग स्रोवाण अवियो सर्या है मिनिस्टर आके गए इट वाजिकर्ण सी कॉल सर्व वो स्कूल के माम लेके जो एविडेंस आपके पास है वो चोरी होने वाले हैं हमें इंफोर्मेशन मिली है आप इसकी चिंता मत किजिए आपकी जान को तो पहले से खत्रा है इसकी इंटेलिजिञेंस रिपोर्ट है लीज सर्व श्रवन आप्रिशेट यूर कंसल टोर एन्यूर आजी सिर्टें लट फाम वार्ट पुट देए इस पाप होने महान साथ नहीं सर्थ डाबर दोनो तेल हिया अच्छा है भाई अर्जेंट में दिखने हो बाद में कॉल करता हूँ इसक्यूज मी थोड़ा साइड देंगे लेडिस साइड में खड़े मत रहो कैसे कैसे लोग है यह तो कुछ भी नहीं है सर और कई ऐसे बास है जिसमें लड़के सुरक्षित ही नहीं है लड़कों की यह बगवान करने वेट है वो तुम्हें टंच क्यों एशे ही खड़ियों उसे कुछ बोलती क्यों नहीं छोड़ो रहने दो मैं अगले स्टॉप पर उतरने वालिक क्या वोली अगले स्टॉप पर उतरने वालियों और अइसे नोद्स लाइक देस आइश बादेश या गुट तो इसके लिए मारोगा मुझे मैं काओ नू जानती हो अजीत या वीजय जटका चलेगा औरे पापी तुझे मैं चपल से मारूं तुझे क्या लगता है तुझे के लगता है तुझे तुझे पुलिस कामाले करूगी तुझे करनी बैसी भर नी इसका मतलब मालूम है कि तुझे नहीं है तो मैं तुझे समझा देता हूं आज समझ में आ जाए तुने गल्तियां की है शाम तक तेरे पास लौत कर आ जाएंगी तुझे घंड़ कर शाम को खुदा कर मुझे देंगा तुझे नहीं है पुलिस के हवाले अधरकार था कि अधर कान में अधरकाड लेके जाओं तो चावल नहीं मिलेगा अधरकार योगवां पर्फार किनीच एक थपण मेलेगा अधरकार कि आप जिसको डखटा यह तो फुज नहीं बोल रही है संजे बुड़ा तो से भोना लवर से या बुरो साइड गैप में चीज के साथ शामिल कर रहे हो जो गड़ जसी हर काते कर रहा है तूने मज़ा इंगा इंग लड़की को चेड़ता है इसको दो यह इसको मारो खाल इसको मारो खाल एक पुली से इसका फैसला करेगी अभी या माईना घतम होने वाला लेकिन एक बी नया केस नहीं आया जबसे नया इंस्पेक्टर आहा है तबसे कोई गलत काम करता यह नहीं निया केस है और वो छोड़ दो अलागी साब मतलम चलो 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 निकलो यहां से चल्दी अरे आज कितना कलेक्शन हुआ रहे ताही आज सबने हाद से ज्यादा मेरी पिटाई किया इसलिए कुछ बढ़िया खाने के लिए लाना पिटाई तेरी हुई पर आइडिया तो मेरा था आज मैंने इंग्लिश में इ यहार जो भी करना जल्दी करो आपके जीम में जो परसन उसको निकालो तो दोनों बापेटे रोट में नाशने लगेंगे देखो तुम्हें सिर्फ हजार रुपए ही मिलेंगे और मेरे नौकर को यादा देती है फैमली को थोड़ा देगी भाई का बेन का भाई का तीन है तो फिर बारा बरवाई से इसे करो यह देर देखो पर्स को ताला मा रहा है अरे छोड़ो आप तो जब अपनी जेम में भी ताला लगा के गुमते हैं लगता है बाल बच्ची वाले का है इसे मालूम नहीं नहीं है हम इस धंदे के पुराने घिलाड़ी है भूल गया जो ऐ इसे खड़े हों के घूर गूर के देख रहे हो इसा क्यों मैं बढ़ा हूं बोल सकता हूं सब्सक्राइब इधर क्यों मैं उधर जाके गाता हूं शक्ती बहुत कड़क दूप है तु मुझे पका बता के वह आएगी के नहीं आएगी ना शक्ती तेरी फिगर आई या ना है मेरे पिता जी को शुगर ज़रूर जल्दी मत मचाओ उसे एक बार देखोगे ना तो देखते रहोगे आजीट जैसा ही लगते हैं ताई इसे तुम्हें अंटी बुलाना चाहिए लेकिन तुम्हें बेंट बुला ता इसके लिए इस ऐसे पताओगी तुछ तुछ से जलन हो रही है क्या बोलना हो सुन रोड के कुट्टे गाड़ी का पीछा कर सकते हैं लेकिन गाड़ी में नह कहां से तुम इस लड़की से प्यार करते हो ठीक ठीक है इस बार मुझे हिस्साने चाहिए मुझे बहन मानते इसलिए तुझा जीट कहा तुझे सत लगा क्या एए चलो चलो जल्दी चड़ो पीटा जी चलो जल्दी चलो हुआ जहए दिखा केया गए तेर्फा गश्याएं जोरे मांस की डुकान में मांस कोकुत्य किस्तरा से देखते है अैसे देख रहा तू जरा साइटो शकते जाना बात कर प्र आ भीटी एक इंफिनिटिके टिकेट ले ना इंफिनिटि ना शक्ति हलो इंफिनिटि एक टिकेट पास करो इंफिनिटि नाम नहीं है एक इंफिनिटि लग्यू बोलने को बोला तो शक्ति भक्ति कर रहे हो एक इंफिनिटि ना इस पर्स यह आपके लिया चलिकल यह तो पर्स चोरी कर लिए उपर सब्सक्राइब लेड़ भाई अब यह जाए पूरा यह जाने तो एक चोर है और इतना घमर चल तुझे पुलिस टेशन दिखाते हूं तुझे लेके जो इसे देखो उसने बुला और पीछे चल दिया शक्ति तुझे पुलिस टेशन लेकर जा रही है ऐसे जा रहा है जैसे लोगों के साथ ऐसे होना चाहिए आपके पर्स कैसे आया चार टाइम निकाल मैडम बाकी ग्यांग नहीं दिख रही है सिर्फ शक्ति को लेके आई है क्या गैंग नहीं है सर यह वहां अकेले ही खड़ा था पिक पॉकेट करने के बाद बड़े रॉप से बात कर सकते है मैडम बात किया सर आप एफायार लिखिये ना ऐसा क्यों बोलती हो बेटी आज अ लोट में जाना होगा तो गायब हो जाओगी मैं मलाइका मैं मुंबई से एंबीए कर रही हूं सेवन्थ स्ट्री अशोग नगर इधर ही रहती हूं कि इधर आके गवाई दे सकते हैं कर दो एक लिखने के लिए इससे क्यों पूछ रहे हैं क्यों मैडम आपका एक ही केस है आप बोलके निकल जाओगी हमें एक दूसरे का चेहरा डेली देखना है पड़ता है तुम जाके कंप्लेंड लिखो पेपर आइसा ही ख़़ा है क्या है यह शक्ति कुछ गडबड लग रही है लड़की बहुत खूप सूरत है कैसे भी इसे पटा के लाइप सेट कर देना त सबम देख लेंगे तुम अभी जाओ शक्ति एक जरूरी बात है यह लड़की यह क्या रेडियोरी से पहले की चलिया तुम्हारी सूरत देखने के लिए नहीं है कल कुछ हपता-फता देके भाहर निकल गए तो फेस्बुक में फोटो डालके तुम्हें बदनाम कर दूंग जाना ना यह जलना मारते हैं क्या बात है क्या बात बुझे चलो मेरे बगार होई नहीं सकता है करें कि अच्छे गड़ी लेफ़े लो के सब करें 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 बेड़ो नहीं बेच्छूंगा सिर्ज बेट ना कजेंदर तीन चाय बलू तीन चाय एक्लेमंटी और ग्लेमंटी टाइम लगने वाला है कि सर और एक आत्मी आजा है और फाइब कि अधिर कि माति फिर्वीबच्चे वाला होना नहीं से बागे मैं आपके पैर पकड़ता हूं से बात को समझे बाद लिए चोड़ी जिए शर मुझे फॉसाए गया है प्लीज सर प्लीज कभी जिन्दिके में आपके काम आ सकता हूं सर नहीं सर मुझे मत पार यह सर अब अगर चलाओ तो उसको नहीं लगेगी ना जी हां सर तो भालतों में क्यों मारूं जाते समय साथ बुला लेना ये खर्च के लिए रख लो रखो वेहन लो अच्छे से जिन्दिकी चीव हो जाओ सर उसे आइसे ही जाने दिया अब बड़े आफिसर को क्या जबाब देंगे मन से बड़ा को यदिकारी नहीं है ये एक दीर है इससे जिसके लिए छोड़ा है उसे पकड़ना है साहब है क्या व अंदर काम कर रहे हैं यह तुम्हारा यह तुम्हारा तुम्हारा घड़ी मेरी लूट लिया आपका बाकी रखा है तुम्हारे शर्ट है ना शर्ट बहुत दिनों से मेरे भी पुलीस वर्धी पहनने की खाहिश है अपना शक्ति शक्ति शर्ट देना तुम शर्ट हार गए यह अरे बाहर जाना इंस्पेक्टर है तो मेरी नोकरी चले जाएगी मेरा शर्ट देना यार अभी रख लो पाद में पैंट भी ले जाओंगा अरे आप नहीं को तकलिफ की मैं तो उनको बाई करके आही रहा था अरे सोरी सोरी अभी आपके दोस बट्टू ने बताया कि आप बहुत ही अच्छे इंसान है सर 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 सारी सर एफाया नहीं करनी मुझे मैं कंप्लेइन वापस लेनी हूं यह सब होगा मुझे पहले से ही पता था मैडम वह बाहर होता तो कम लूट लेता तुमने उसे अंदर पूरा लूट लिया मैं समझी नहीं तुम यहां से लेके जाओ आप चलिए सुनिये कल वो पट्टू ने चाहिए इंविनिटेटर में इसलिए तो अपना शक्ति चाहिए सूपर शक्ति क्या सब आप से क्यों पूछ रहे हैं आप कौन है अरे यह तो कुछ नहीं है सिंपल मैंटर है स्टूरी लंबी है कॉफी बिलाव डीठेल में बताता यह जाता तो मर जाता तो पैसे नहीं पैसे बोला क्यों चाहिए पैसे स्कूल फीज के लिए पढ़ाई के लिए चाहिए पंद्रास रुपे पढ़ाई के लिए ना मैं कितनी वेल कर सकता हूं जा अच्छे से बढ़ना थांक्यू एपट्टे जाना छोड़ गया नो उसको ह मैं छोड़कर आता हूं ए बेटा यह ले थांक्स भाई तुम पुलिस हो ना मैं समझ गई हूं मैंने पुलिस टेशन में तुम्हें देखा था और अभी आईडी कार्ट भी देख रही हूं क्या चीज एसी आंके है शारपॉंडर थेज दिमाग है आपका था मेरे फ्रेंड्स पी ऐसा ही बोलते हैं तुम पुलिस को क्यों नहीं बता रहे हो तुम सी आईडी हो ना कहें तो सक्की हो नेक्विन पट्टू कभी नहीं पता मैं पुलिस हूं मत बता देना है अरे रे मै कौन हूं तो अच्चा है बाला है सब जानगारी रखने वाला बहुत बोड़ा किमाग वाल्यया आपको ना पूंब्लिक को आपको परिशान कळल अरे गी विल्कुर को इसलिए घण तेरे और मेरे अलवा और कौन बेठा है तुपरी कोन है तू या मैं टेंशन मत लिया ठंडा ले कि अधिश्टर्स आप से मिलना है अपॉइंट्मेंट के भी ना आई यह आई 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 कि अधिश्टर्स आप सब लोग बेठिए मैडम के मिलने के बाद आप लोग यह लोग कौन है पेरन्स टीचर एसोसेशन मिनिस्टर से मिलना चाहते हैं मैंने मना भी किया लेकिन फिर भी नहीं मान रहे हैं पहले इने भीजिए मैं बाद में मिल लूँगी मैडम आप पहले मि पहले इने मिल लेने दो मैं उनसे बाद में मिल सकती हूं थोड़ी देर इंतजार करना अच्छा लगता है मुझे कोई एतराज नहीं ठीक है आई है दो दिन से मुझे मिलने का सोच रहे हो क्या बात है ठीक है पर कैसे पॉरिंग की तरह सर पॉरिंग के जैसे मतलब बच्च स्कूल में बदल देते हैं हमारे बच्चों को भी गवर्मेंट स्कूल में डाले के लिए यह तो अच्छा एडिया है अच्छी इंग्लिश नहीं सिखाते हैं सर ओ ऐसा भी प्रॉब्लम है क्या तो फिर एक काम करो आप लोग घर पर इंग्लिश सिखा दो मैं उन्हें स्कू में असी प्रतिशत लोग हैं जिनको इंग्लिश नहीं आती उन लोगों ने तरक्की नहीं की अपनी तरक्की के लिए मात्रु भाशा बहुत जरूरी है पहले इसे समझ लो क्यों सर क्या प्राइवेट स्कूल को सपोर्ट कर दो जरा समझधारी से बात करो जब क्यों इतना गुस्सा कर रहा है फिर क्या सर छूट दी तो बखवास कर रहा है आज के जमाने में हफ्ता लेना कितना मुश्किल है यह उन लोगों को पता नहीं अच्छा और कौन है आर्पी गुरूप की अमडी आपसे मिलने आई हैं आने बोलो आयो मेड़ों नमस्ते आई आई बैठिए आपके रिष्टेदार अभी आके चले गए इसलिए यहां इतनी गर्मी है किस काम से आए तो प्रोग्राम रखा है आपको ज़रूर आना है प्राइवेट फंक्शन्स में जाने की आदत नहीं आदत नहीं है तो क्या इसकी आदत तो आपको डाल प्राइशिप देना चाहती हो और इसकी शुरुवात आपसे हो तो अच्छा होगा तो तुम्हारे स्कूल के बच्चे बच्चे सच्मुष होना रहे वो किसी भी स्कूल के हो अच्छी बात है फंक्शन कभी है आने वाली 22 तारीक को ज़रा नोट करो ठीक है धन्यवाद और भगवान की कृपा ही नहीं हम जैसे लोगों की भी जरोरत है यह अच्छे से जानती है अच्छा कितने सीटे होंगे इसके पास कोई पांच हजार सीटे होंगी इसका मतलब आज अगर मैं इसके काम आया तो कल वो मेरे काम आ सकती है अरे ये पहले ही एलेक्षन में हमें क्यों नहीं मिली तुम भी कमाल के आत्में मैं सही क्या रहा हूं तुम्हीं रॉंग सैट से आ रहे थी अब नुक्सान के पैसे कौन देगा कम से कम एक हजार रुप्या लगेगा इसको ठीक कराने मैं मैं नहीं जानता मुझे पैसे चाहिए रहा है तो गाड़ी चलाने आती नहीं है अधिश्रुती क्यासी हूं मैं यहां का ड्यूटी इन चार्ज हूं तुम यहां क्या कर रही हूं छे मैने हुए यहां पर क्या हुआ है रॉंक साइट से आने के कारण गाड़ी का एक्सिदेंट हो गया से देखिए ना मेरी गाड़ी तो लेप नहीं खड़िये से यह ठीक चलचंटे तुमें से गाड़ी बनवाणी कर पांच वुर देदो तुम मत लेले ना उसमेस नहीं सर्फ शुरती आओ हुआ है हुआ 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 है हुआ है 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 अट इसमें है ठीक बढ़ए थार्वारा का है थैक्स मानम थैक्ष्व ठीक ठीक कोफी है कि अच्छी है अरे सुनो भाई अकेली रहने वाली लड़की के घर के पार पुलिस की गाड़ी ऐसा कुछ नहीं मैडम वह साप की फ्रेंड है बहुत दिन के बात मिले अंदर बैठके बात कर रहे हैं अच्छा फ्रेंड है हाँ मैडम है कौन है सर आपसे इतना प्यार करती है यहने प्यार किया उस लड़की से फिर शादे क्यों नहीं कि पर मैंने उसे कभी बताया नहीं क्यों सर् वैसे मैं बहुत हिम्मत वाला हूँ लेकिन इस मामले में मेरी हिम्मत हार जाती है उनके माता पिता और कोई भी नहीं है के सर्थ सब थे एक पूरा भरा हुआ परिवार था एक संसकारी परिवार आप कर दो इसका चोटा भाई टेंथ में स्टेट में फॉस्ट आया था बड़े बड़े प्रवड़े स्कुलू से बड़ी एजुकेशन देने के लिए उसके घर पर आते थे दूसरे शहर फॉस्टल में रहना पड़ेगा यह तो अच्छे पढ़ने वाले सबसे बच्चों को हमारे स्कूल में लेते हैं आपके बच्चे के फ्यूचर को देखो ज्यादा मत सोचिए सिर्फ दो साल ही आग बंद करके खेलते खेलते निकल जाएंगे इसकी पड़ाई का पूरा खर्चा स्कूल उठाएगा आप सिर्फ लड़के को भेज दीजे कि दो साल सबसे दूर रहना इतना इज़ी नहीं है तुम है यह गाओं मेरे फ्रेंड्स यह सब छोड़के मैं नहीं रह सकता पहले तुम मुझे समझो दीदी कि दीदी तुम जैसा बोलोगी मैं वैसा ही करूंगा तुम चाहती हो ना मैं डॉक्टर बनौँ उनका बच्चा पढ़ते बड़ा आदमी बने इसके लिए उसे बाहर भेज़ देते हैं इसकूल में बच्चों के बीच में कोई प्राब्लम हो गई जितने उमीद से बच्चे को भेजा था पढ़ने के लिए पर उसके लाश ही ख़़ा है क्या हो कि अगरे मरने के दुख में उनके माबाद दोनों ही मर गए और ये गाओं छोड़कर चली आई बच्चों को फूलों जैसा संबलना चाहिए नहीं तो ऐसा ही होता है कि हाँ कि इसने सब को खो दिया आपने उनसे पहार किया है नरें इस में प्यार व्यार के बात करना अच्छा नहीं लगता मेरी बात का बुरा मत्बाहनियसर मैं किसी बात की कमि नहीं है आप यूँँ नहीं करतें कि गजिंद्ध स्ट्रेश करो तब भी बॉडी फ्लेक्सबल रहेगी मैं जीब ड्राइवर हूं मैं क्यों भागू ट्रेनिंग में भागे-बगर सर्टिफिकेट लेके जॉइन हुआ हूं कौन है वो वह आरके है सर रायपूरम काशे सहा मरडर 8 रेप केस 17 किड्नेपिंग वस नमस्ता इस्पेक्टर मैं ही हूं आरके लोंगी पहनू तो रामकृष्ण जीनस पहनी तो और के इसने बताया ही होगा अभी बताया जो पूछना बेना इसके पूछ लीजिए मुझे कोई फरक नहीं पड़ता एक दिन घर पर मिलते हैं कहां सास के घर इसे लोगों में अगर इतनी गंदगी है तो खाखी वर्दी में कितनी जांत रहेगा तो उसके लिए अच्छा होगा नहीं तो लेट चाहिएगा जाओ जाजा कर पानी लगोगे सर अधाना प्लीज हेल्प करिए देखिए न क्या होगे इंको आटाओ अलो अरे इदर आ जल्दी यह कहां से आया अरे गाड़ी लेका जल्दी आरा इदर लेक्टर वाजयों में मुझे भी फसा देगा ले आओ आरा हूं सर बल्दी आओ कि डाक्टर साब बोले रिसेप्शन पर जाईए एडवन्स ट्वंडी दाजन पर दीजे इसमें तीन अजार कम है यह लीजे मेरे पास इतने ही है आप पूरे पैसे भर देंगे सर तब ही पेशिंट की ट्रिट्मिंग शुरू हो पाई जानकी भी तो कोई कीमत होती है इसमें मैं कुछ नहीं कर सकती फूल आमांट भर नहीं पड़ेगा यह लिजे इस से ले लिगे बहुत बढ़ी है सर आप भी मेरे जैसे अच्छे हैं हम दिलवाले किसी के मदद कर सकते यह गज अंदर मेरे साथ ही रहता है लेकिन जेब से पांच पैसा नहीं निकलता पुलीस वाला है ना कुछ भी बोलता है क्या तुछ चुप कर रहे बड़े दिलवाले की तारीफ करनी चाहिए सर आप से बहुत बात करनी है चलिए कौफी प रहता है तुम चुप बैटो ना अरे यार टेंशन क्यों ले रहा है मैं बात करो न मसता अव सर उसका नाम भी रखाया है आप उस एंगरी बर्ड को देखा है क्या अभी चांस नहीं मिला है सर अब उनसे गंटा बात करेगा ना तो उबामा भी हिल जाएगा एंगरी बड की स्थाइट कि मली है तुम जो फॉक पॉकट मारते हो शर को पता है क्या अरे जो कंप्रेंट करने आता उसका यही तो मुझे बताते हैं अलग से 5000 देता हूं मैंने का स्वारी सर इंस्पेक्टर कितना लेता है इससे पहले का इंस्पेक्टर बड़ा कडूसता है यह एके बढ़ने उसका बाप जैंग रिवर्ड भी पर नहीं मार सकता क्यों सही बोला ना अरे तुमने सब कुछ बताए दिया है मुझे कुछ बोलने के लिए छोड़ा देखा सर बांका है मगर शर्मिला जवान है पुब्लिक में जादा बात नहीं करता अच्छा सर आता हूं हाँ वो ही है गाड़ी रोको ए शुर्ती क्यों गाड़ी फिर से ठोंग दी कहीं क्या पेट्रोल कातम हो गया पुलिस वाले से जोड़ बोल रही हो चेहरे को देखके लग रहा एक्सिडेंट करके आई हो यह गाड़ी के पार्ट्स को उठा करके नहीं लाती हो क्या हूं गाड़ी अच्छी चलाती हो पर संभाल के चलाये करो इनकी कोन लगती है यह सब तुझे बताना पड़ेगा क्या चलो गाड़ी को साइड में खड़ी करो मैं तुमें डॉप करता हूं गजेंद यह गाड़ी लेकर क्या आजाना डरने की बात नहीं वो लिए आएगा स पर सर महें लेके आता हो ना सर ठीक लिए इसके ऊपर वरुस्ता मत ख़ो तेरा दोस्त है ना अगर यह कुछ गलत करेगा तो तुम तो हो ना चलो चलते आजाओ अब गिव्क देना भूले गहें सर वह मैं बाद में बूनां तो जाओ यह से को कुछ नहीं शुर्ती गजन गाड़ी में रखो सर अब बीडिना भूले गहां से अब भी नहीं बाद में बताऊंगा शर्मा वाद देदो ने सर कि शादी के लिए बनाया हुआ है सर को घुस्सा जादा है लेकिन इस चीज़ में कम है इसलिए आपका नाम नहीं है आपको चलेगा तो सर को भी चलेगा तुम बहुत केडलेस हो इसलिए तुम्हारे साथ रसाओं अब ध्यान चे रहे ला हां हाँ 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 है यह मेरे फ्रेंड आनू हलो मैं इनका फ्रेंड पट्टू मैं इनको बोल रहा हूं हाई हाई यह लेला एफम आर्जे अर्जे बोले तो कोई बड़ी बात नहीं है यह रेडियो में आजिस विजय दुनों साथ में एक्टिंग यह तो किसको किसके साथ जोड़ी मिलाना है तेरे एरिये में कौन डंडन का मे में कौन से रूट फाइव वी पट्टू वही लगता यार के वाला माजू में कोई न्यूस में पर लेके खड़ा था हां सर वह बहुत देर से खड़ा था मुझे लगा कि मुझे छेड़ने के लिए खड़ा लेकिन वह तो मेरा पर्स लेके ही भाग गया फिकर मैं करो पर्स कुंद आएगा ना तो एड्रेस लेकर अधरकार सब लिंक हो जाएगा जाएगा चल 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 गाड़ी निकाल लिंग ले जाना है लाओ मुझे दे दो मलाइका मैंने बेटी के शाड़ी के लिए तुमसे पैसे मांगे थे मिलेंगे क्या तु बिल्कुल डरो मत मा वो तो दे रही हूं मा तुम देवी को क्यों लेकर आई हो मैंने तो उसे मना किया था वो फिर भे चली आई अभी किधर है वो वो अंदर काम कर रही है और मुझे लगता है तेरा भी यही रादा है नई दीदी घर में सिस्टम नहीं है थोड़े लेसंस डाउनलोड करने थे इसलिए लेकिन तेरे गवर्मेंट स्कूल से तो तुझे लैप्टॉप मिला है ना क्या हुआ अस लैप्टॉप का उसे बेचके पिताच हम लोग टॉपलिस में नहीं आ सकते क्या हम लोग एंजीनर डॉक्टर नहीं बन सकते क्या मैं जरूपलिस्ट में आऊंगी पासवर्ट है भारती कौन है आई बेबी मलाइका है क्या देदी गाव से आपके दादा नौकरों के साथ आए हैं दादा भूलगी आपको दादा भूलगी यह फैशन डिजाइन नहीं को जूनते हैं पापा अपने ग्रूप की ही है कौन सा एरिया है आप फैशन डिजाइनर है क्या हम दोनों हम साथ बजे के बाद यह सब नहीं पीते हैं हमें एक रूत है शक्तिया आप कहां करते हो अरो यहीं इंफिनिटी थेटर के बाजू में वह काड़ी में सब्सक्राइब ना अच्छा आप लोग बैठिए मुझे अंदर का रूप ना मैं क्या बोल रहा हूं यह अंदर जाके आके खड़ी होगी यह लिजे पर सेंक्यू हां के इधर है वह दिखाई नहीं दे रही है देर हो रहे थी इसलिए वह चली गई है आई थिंक वह प्रोग्राम में होगी वाइस सुनोगे क्या ओके दो मिनिट अभी आती हूं एक चोर पुलीस बना हुआ इस्टोरी पट्टू हाथ बांद के बैट चोरी मत कर चोरी के बारे मैं बोल रहे हो क्या यह यह दे बोडी इस्प्रेइब इसे मारके जाएंगे तो रोड की सारी लड़कें पीछे आएगी अरे इसा मत कर यार अरे बट्टू पट्टू मत कर मंध्या कर रहा है तूटू इस्पाराइगी तूश्यसार पट्टू क्या भी अरे बोडी स्प्रेइव तो पेपर स्प्रेइब आइए तो किचन में रखो जोबैक में रखी हो आपने को सब पसंद है गाए क्या टोगे क्या और आते रहे तुम बिल्कुल नहीं बदलोगे जल्दी से शादी कर लो क्या बात है कोई मिल गए यह क्या शुर्ति इसी गाउं में है तुमने कभी पताया नहीं चल चलते हुए बात करते है इतने सारे मैसस कर दिये किसने शुर्ति नहीं पहले तू उसके पीछे घुंगता था अभी वो तेरे पीछे पड़ी है क्या जल्दी से शादी के पार्टी क्या है कि हाँ अक्वी देद 가운데 डॉक्टर से सारे डिटेल्स लेलिए क्मिए लिजिआ है पीफिई क्या आप शुर्ति नहीं सर्ट इन जैसी दिखरें से तर्फ तुदि को क्या वोगा है कि जाके देख्राइब गाली चलाने नहीं आधि पिपी ढाकर कहें ठोक देती है मारती ही नहीं तुचल मैं तरे साथ है गजंडर कौन से वाड में सर बोलो के जंडर कौन से वाड में शुदी सर और बोलो भी गजंडर सर शुद्धिवैन अब नहीं भी आ सर अंदर पोस्टमार्टम चाग रहे से श्रादी करते हैं चलके पॉरमलेटिस कुरी करते हैं एए करते हैं कि यह एग प्रभू मेरा यह लोभ सक्सेस ऊहना तो सारे बुरे काम बन संबल के चलो रहे यह बच्चे बीना इधा चाहरे बाई ज़रा देखके देखके चलने को नहीं होता है यह सब मांदिर में नहीं तुझ आ तुम इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो क्या घर लेगा दो चकली देना भैया कि यह लो पैसा आज देवी का रिजल्ट आएगा उसके लिए गिट करी देंगे ओके मैं घर जाके फोन करती हूं ठीक है कि देवी यहां बैटके क्यों रो रही हो क्यास में सो गए तो मुझे बहुट डाटा क्या कर सकते मेटी मुझे भी लगा था तुम फास्ट आओगी मैंने सच में अच्छे से बढ़ाई की थी स्टेट में टॉप करूंगे मुझे यकीन था लेके सब खतम हो गया कि यह इजा रुक है अरे भाव अरे तुन्हें अन्ना का पर्स मारा है औरे मैंने तो नहीं मारा अधरा में को ने पेंडरा बोले तो शक्ति भाव तुझे पता है पता है यह जलो इसे चल जल अधर बैढ़ इसकी हाला देखो बेटी इसकी हाला देखो जाओ इसे बताओ ना तो सब्जेक्ट में नंबर कमाया तो इसने कीड़े मारने वाली दावा खाली अब बागी सब्जेक्ट में मैंने घरों में काम करके इसे बढ़ा क्या पढ़ाया लिखाया और यह जो मत्मा प्लीज तो जाएगी तो पड़ाएगी तो लेकिन में टॉपर देपन पाई तुम्हारे लिए अपलाई कर रहे हैं चिंता मत करो पट्टो देखा क्या कैरम तुकेलने दे बहुत दिन से बोला ना बड़ा हाथ मारना ये पर्स नहीं मारा लव के लिए छोड़ेंगे ये लास्ट है ये टार्गेट का पर्स नहीं है लगपती का पर्स है शांति की शादी में जाने के लिए पैसा नहीं था वो तेरा वन साइ यह यह भाई है कि अपने अरिया में हूं बोलो ना मुझे आपसे जरूरी काम है पर्स मारा है पता है यह कोणा तुम लब एक उटालो ने उपराद में लगना क्यों लेकिए जालो कार यारा उत्तों है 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 हुआ हम किश्ते है इसकार और तर्हें लिए अर्यु टॉर्च शोडे कि दरेखने के बाद कि तुछे पता नई चला मैं क्या बात कर रहो हो मैं अपने स्मारत ओं मुझे क्या पतता कौन सा मन्दर में मारा हुआ वोवे हो फोशय पर्ष तो नहीं मारा था ना किदा रहा पर्श कोडाउन में हूँ जॉन्य प्रिवेलिशन फर्म कहा समिट करना है वो समने आले टेवर पर सर रिवेलिशन फर्म डीडीयो के आप कौन हो बेवी कहा है सर वो हॉस्पटल में है क्या मेडम कंसल्परसं को आना ही पड़ेगा कम माख्सा है इसलिए इसलिए वो हॉस्पटल में है कुछ भी होजाय मैडम उन्हें यहां आकर साइन करना हिपड़े गा सर आप्यंद कर रहे ह थेंक यू साप शुटी के कुछ लेटर्स है सब्सक्राइब एक नई प्रॉब्लम खड़ी हो गई है क्या हुआ हमने जिसका माक्स कम किया था ना वो देवी नाम की लड़की ने सुसाइड अटेम कर लिया सर बढ़ती है तो मरने देना उसका रेवलिशन लेटर और ओरिजिनल पेपर सर मालाई का नाम की लड़की ने आक कुछ परेशन ही तो नहीं ना नहीं सर ऐसी कोई बात नहीं तो ठीक है चल दिखा कहा है कि यह जगा अच्छे सब देख लूँ कि यह कि दर है पर चल दिखा आप आप देख लो चलो देखो रहे इसमें कहा है इसमें नहीं है और चीकरो फोड़ा फट अरे कहा है पर अच्छ पॉड़का पर अच्छ पॉड़का रहे नहीं है रहे तो दो आप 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 पार्स चल गाड़ी का पेपर लिखा और अक्षन दिखा यह नो सर्ट सर्ट इसे थ्वा देखिए हाँ सर्ट यह गाड़ी ओवर स्पीड में गई है रोकने वाले ने रोका नहीं मैंने इस्पाइन भी मारा नहीं सर्ट वो लड़की धाई बजे मरी है पोस्तमाटर रिपोर्ट में बताया है लेकिन आपने चार बजे का ओवर स्पीड लिखा है ऐसा क्यों सर्ट उसके बार मे क्यों किया मैं उसका और तेरा क्या नाता है कोर्प्रेशन में अच्छी लड़की इसके हलत भृत खराब है अपर मते तुझे क्या करना ऐख तुम सब इंसान हो क्या गरीब लड़की पढ़ने के के सोच रही है फो क्या गलत है बढ़कर क्या करेगी बढ़कर स्टेट में पड़ने जाएगी क्या अच्छे से पड़ भी लेगी तो चार घर के बड़तन मांज कर रही जिन्दकी गुजारने वाली है वो क्या करेगी पड़के मुझे देखकर तुझे ऐसा लगता है बता दिखा दू उसके लिए मुझे सिर्फ पांच मिनिट लगे देख बीपी आई में गई थी डी वैलियोशन अपलाई किया था यह सब भूल जाना इसके लावा अगर कुछ करने की सोची भी तो बरबाद कर दूँगा निकाल वो अपनॉलिजमेंट कार्ट नहीं है है इधर ही हूं आप इके साथ हूं किसे कैसे ठीक करना मुझे सब पता है आप किसी बार की चिंता मत दीजिए मैं हूं ठीक थेंक्स निकाला क्या हूं और किस veya दंस्यां पागा इस जो किसी सिकना डिए य॥्वक यहीं क्यां निक और मेंगा हूं इसकिस वाकर यहां मैंन है ए जिलिए रही रहा वॉड़किंऑ कि सत्या के बारे में पता है ना बहुत अर्जेंट है साफ खड़ेओं से बात करो क्या हुआ कौन है रिलेक्स पूसर गंपियां पे मुझे धबकार है यह मैटर तो बहुत ही सीरियस लग चलिए हम कमिशनर आफिस जाके कंप्लेंट हरते हैं हुआ किसु आने इस सिष्रेवन है क्या जैला नवी ऐा है निग्या निकाल कानीए ने तुझे था सिक्ष्रह समय studios old आ है लो कि एक हागु को ह्ज शाय को जोड़ शोचिन है जाधिनन हाँ जो फोगे दो कि अज़िए कि अज़िए अज़िए तेखता नहीं क्या पुलीस यह तो जांसे मार देगा याटे देख क्या है उसे पकड़ के अंदर डाल तूट जा लगाड़ी निकाल कि मलेका तुमियां क्या कर लिए कॉन काम हो गया नहीं भाई उसे पुलीस ले गई जूड रहा है उसे सिपी लेके गया है रवण आगया क्या देख कर नहीं कर सकते क्या पॉलिश दिपार्टमेंट नमस्ते सर चौदा तारी की फोटेज देख सकते हैं क्या है सर थैंक यू प्लीज मैंने काम कर दिया है सारी सर गजिन शुती साड़े बारा बजे घर के बाहर गई है और यह शुती की गाड़ी साड़े चार बजे लेकर क्या रहा है पोस्टमार्टम की रिपोर्ट की अनुसार वो धाई बजे ही मर चुकी थी तो घर और तोल लाका के बीच में ऐसा क्या हुआ होगा बोलो सत्या शुवण कहां पर हो शुर्ती का पोस्टमार्टम जिस डॉक्टर ने किया था उसके घर पर आओ अरे एक इंपोर्टन मैंटर के लिए कमिशनर ओफिस जा रहा हूं तो थोड़ा जाल्दी कर गजेंग चलो जी सर्थ मदुसुदन इनको कमिशनर ओफिस लेकर जाओ मैडम एक अर्जंट काम है आप कमिशनर ओफिस में बेट कर मैं आता हूं पोस्टम रिपोर्ट गलत को लिगी इसके काई परिकार किसे काई ने लिगा किसके कर ने बिलिगा बॉल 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 ने जो बागेंगा वाग रहा है को बाग रहा है बोल बोल किसके कने पर लिखा किसके कने पर लिखा बोल जोड क्या श्रवण इसको क्यों मारा यह की एविडिंस था इसलिए तो मारा करेक्ट टाइम में आकर नहीं ठोकता तो सच बोल देता जो बास कि दोस्तं पाटकर पिगेंस सभया करने की तूरित है रखetosद्धर आगए उद्रवन रखो रखोर किता निशार ऑलमलो डुस्त क्या होगी यह तुझा पता है तो कौन है सुर्थी कुमारा तुने अरे तु पागल है क्या ये सब मुझे पता होता तो मैं क्यों भाग भाग के आकर इसे मार देता ये सब तुने किसका कहने पर किया देख दोस्त मुझे किसी को फसाने की आदत नहीं है लेकर आओ सब्सक्राइब कर दोक्तर को क्यो मारा सर इसमें कौन-कौन शामिल है सर वेट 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 कोई एक ही सवाल पूछो देखो अचानक उनकी डल्फरेंट गुजरने के खारण वो थोड़ा मेंटल और अफसेट हो दिया बेचारे ने डॉक्टर के ऊपर शक खाकर उसे भी मार द सबस्क्राइब करें डॉक्टर को नहीं होगा तो कि आपको करेंगे लिए प्राण। शक्ति! यह जो उसको ठोड़ना ला है उसको बहुत ऐसे बद्सक्राइब कर लागे दो है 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 चौड अज़े है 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 तुछ कि तरे पता रही है उसे मार दूगा प्लीज उसे कुछ करो कुछ करें उसको हाद है है प्रुषे! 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 जिर वान सो सांगहाल झान इनन Avengers ठतना उन्हाल इसमें क्या गलत है डिवालिशन करना कोई गलती है क्या वह तो मुझे भी निसमाद में आ रहा है देवी का का उनसे क्या सब्बंद हो सकता है बहुत कंफ्यूजन है अच्छा लेकिन तुम क्यों भाग रहे थे वह तुमसे किसी पर्स के बार में पूछ रहे थे तुम्हें ब बच तो गए हम दोनों देवी तो ठीक होगी तो फोल फोल जो है अलो यह शक्ति किदेर तुकितर आज मैं खुश हूं लवर की शादी में खंडाला जा रहा हूं वो ठीक है हॉस्पिटेम ले देवी एंगों से तुन नत उठाना है यह बहुत दिनों से इच्छ दी उठान चलो कि अच्छ चाइब गार शुर्ति को क्यों मारा अच्छ सत्या संजो हम हाइवे पर फास्ट गाड़ी चला रहे है अचाना कोई बीच में आ जाता है उसे उड़ा देते हैं तो क्या वो मर्डर हुआ हां एक्सिदेंट है ना शुरुति भी एसे हमारे रास्ते में आ गई उड़ा दिया उसे एक्सिदेंट तुम भी हमारे रास्ते में आ रहे हो एक्सिदेंट ठीक है जलो एक्लास चाइब प्रावानुटाए खरावा प्राव में प्रीजुन दिंचाय, बसमेश एगलेमेट अगलो है कि अजड़ना कर दोड़ दो नालो जा खर्त डैग इंदान सब्सकता तो एंदाओ प्ना नाथ, लुटम के खरोलवे हैं कर दो को जा हो जा है डार प्र भूम्याम के का, प्रभार के लएटान थे MARK जहां और जडिह को डिद कंहां के आप का लगनिक संव भरे प्राइब का जा तर्मीं है जहां कि शया यह लुका एा के लुप को अ pasti है छोल से हुआारалась कि यह वाड़ी यह वाड़ है अंदर जाके बुलाते हैं तुर यहीं रुखना सुन्चन चल डॉक्टर के गेटब में कैसा लग रहा हूं पहन के टीवी एंकर जैसे लग रहे हो अंदर चलो चलो तुम अभी डॉक्टर हो पता है डॉक्टर इसनी पढ़ाई करने के बाद जूद वे एक ही काम क्यों करते बैठते हैं इंजिनियर बने वकील बने हम तो है ना फिर गिर्गित क्यों गुद्बॉर्णिंग गुद्बॉर्णिंग इससे पेले मैंने आपको यहां पर देखा न कम अउली ख़ण अब करना फीज करते हैं और चमरें अवह सब्थ ज हमकई करना अगर आज के दिन किशी की भलाई करेंगे तो कल आपका भी भला होगा ओके ओके युके रियाओं करें देखा ना कैसे मैंने एक मुहाबरा सुना कर बगा दिया के सब्सक्राइब देर्टे रखते हों जलो जलो मैं यह देवी कौन है आपको मैं नर्स हूं हाँ ओके मलाइकल बता हूं तुछ अधिक जल्दी करें आरा आप से यह को पून कर रहा है आप अब बोल रहे तो लोग अंदर आ चुके आगे क्या तो मैं लेके पीछी आजो पिताजी पिताजी वो लोग आ गए है जल्दी करो जल्दी करो जाएक्टर सुन वो डॉक्तर को बुला रहे हैं तुमसे प्रफिताजी पिताजी पिताजी हम सब साथ होके नहीं जा सकते अलग होके जान होगा विजे को देभी को लेकर जाने दो तुम आनू को लेकर आटोस तो मैं तुम गेट अप उतार के साथ चलो जल्दी दो क bench को भ… हो जल्दी करो फिताजी। नहीं तुम दोनौतु जल्दील आओ साह था बूगा भाजाओ जल्दीलिको अब श्रवन ऐसा करेगा सोचा भी नहीं था सर साच अगजेंद्र जिसको दोस्त मना वो मारने आ रहा है जिसे मैरे बगर छुड़ा वो जान बचा रहा है क्या चल रहा है कर दिया को नहीं सर मिनिस्टर का पिये श्रवण को फोन किया था मेरा एंकाउंटर हुआ कि नहीं यह पूछ रहा है इसके पीछे बहुत बड़ा शडियंत्र लग रहा है शक्तिया और रड़कियों को एक ग्यांग भगा रहे हैं सर अभी शक्ति कहा है बतब तोड़ी देर मे अपना गाना पेश करेंगी नमस्कार खूब सरचा फूल लेना चे आप भी मेरे साथ ना चे जल्दी डैल तेरा मामा तो बड़ा आदमी है मिनिस्टर को बुला के शादी करवा रहे हो और इसके अलावा भी कोई गिफ्ट नहीं लेकर आना है है ना बड़ा आदमी बता बत अल्टी हो जाओंगा पल्टी हो जाओंगा उधर देखो वो लड़की मुझे प्यार से देख रही है लड़की भाई नहीं चाहिए शादी के घर में बवाल हो जाएगा ऐसा कौन लफट आई जो मैंने नहीं किया तू पत्ता डाल तू किंको डाल किंको डाल था हूँ पाई छोट रहे हैं उसे यह मुझे एक एम नहीं खेलना है मुझे एक ही पत्ते की जरौत है जैसे बहुत बढ़ा नेश्व है तेरी लड़की की शादी कब है आरे तू भी ना देखने में वह सीधी साधी लगती है लेकिन असल में वह उतनी सीधी नहीं है जितनी दिखती है और तो और मुझे से चाहती है वो उसके पास आ गया ना तो समझ ले तुमने देखा और मुस्कुराया इस पट्टू के दिल को घायल कर दिया तुमने पुकारा और हम तेरे पीछे पीछे चले आए ओभी जान हथेली पे लेकित तेरी एक एक मुस्कुराट पी मैं अपन प्रीज चिकन चिकन तंदूरी मटन हो या उसकी तरी जो तुम्हें पसंद है वही मुझे भी पसंद है तब तुझे देखना चाहिए उसका चहरा और अगर कलीब आ गया तो समझ ले हो गया कल्यांग हाथ लगा लिया तो हाथ लगा दिया तो समझ ले धोग के सुखा मिनिस्टर होगर आ रहे है इससे सेफ जगह और कोई नहीं होगी मिनिस्टर को अपना प्रब्लम बता दे तुम्हा सूपर एडिया उनसे बता देते अलेकिन कैसे बताएंगे भगवान तुम बार्बर भूल क्यों जाता है बूल क्या ना मैं कौन हूँ पुलिसी हो ना हाँ हम लोग पहले पत्ली से मिलेंगे उसे पर्स के बारे में बुछ बगे फिल है फिर मिनिस्टर से में और पथे ईसक्ती कि इधर गया था नजर ही नहीं आ रहा में वह वाद में बतातों पहले उपर्स की धरे पता पर्स वो तो इधर ही है क्या हुआ अरे इसके वज़े से बड़ा बावाल हुआ है कि दूरा तो डूरा यह वह इस भॉल कुछ निगाला ले शुर्प ऐसे ही लिया था मैंने नेता जी इताबाद! नमस्ते साथ चलो पूल दो यही है वो? कौन है वो? मिनिस्टर के साथ जो बात कर रहा है उसी ने मुझे मानने की कोशिश की आई है आई है यहीं एकोण। यहीं के इताव यहीं एक है लाईस बुलाई कर दुड, कर दों कर दो सक ऩारोड़ा पार जाह लेफनों कर दो कर दो नखफने मिश्च दो कर दोरल हमो सुल कर दो खो जर पता कर दोれた लो अर लो और जोग ऑो कर साहँ पंचने? को भाज मां बड़ा requires Size! अच से लो लूमोझ लूमोझने ही, अऑ graphश लूझे लूमा प्सकोपषब! वोज़ झाल दूट, पुट एँ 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 एँभी हम पुटर काज़िए एँख एँभी एँभी एँख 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 लुब अर पिलो अरेघ्ट जाभ़वा तेमसितर पिलोग रखाओ हिंगया फिलोग प्रफ डिया मैं अरेखा हुआ अरेखा अरेखा हुआतर बास डिलोग जड़ा ही जारी । काझा अज ऴ। काझा बद बASच way कबंग הרਨょ करद नह को आजाजज, आजा ए आजाजanten, को आजाजका को ओखिस, पीको कoperation पारंके गयाओ को फैकल की है सबस्क्रेशarg यह मेड़ार, बाच कहले यह मेड़ार, बाच कहु możliु बोलो तुम्हारा पीछा क्यों कर रहे थे यह मुझे बचाना चाहते थे इसलिए फिर भी पीछा क्यों कर रहे थे मेरी घर पे जो नौकरानी है उस लड़की का नाम देविका है उसके पांच माक्स कम पढ़ ले थे इसलिए रिवैलेशन अप्लाई किया था उसके बाद से है मेरे पीछे पड़े है शायद उसका नम का देर्या सर मिस्टर का पीए मेरा पीछा करने वाली भी उनी के आदम है सर इसके आईडी कार्ट को देखने के लिए यह जाने के लिए फर्स किदर है पूछ रहाए यह तुम्हें पुलीस वाला लगता है अरे आपको भी नहीं बत ने है कवा सर एकली ऑफ है कॉन सा पर्स है तो सर्दार्द है वह आर्के का पर्स मार दिया सर मैंने कुछ बढ़िया पर्स है सार इतना अच्छा पर्स कहीं नहीं मिलेगा सर सर देखेंजे सर मजबूत है सर देखेंगे ना सर चेंगार्ट किया सर यह साधे सिम के लिए हमारा बीचा कर रहे हैं हो सकता है यह कोई साधारन से नहीं लग रहा इसके पीछे कोई बहुत बड़ी बात है इस सिम का मिनिश्टर दे साथ कोई संबंद लग रहा है कादिर को पकुर पता चलेगा कितने स्केच बनाये होंगे कितने जनों को अड़ाया होगा कैसे कैसे मिस होगिया यह प्लान टेंशन मतलो का आँ सब थीक से वह जाता उसको रोज की को भतम नहीं कर सके पार्ष मिलने का इंतिजार कर रहे थे बस खतम करना कोई बड़ी बात नहीं है चेंता मत करो खतम तो करेंगे ही हुँ हम खतम करो टाइम नहीं तू निकल और के मुझे वो पर्स और उन तीरों के लाज चाहिए कि मालूम आया है उन्हें फोन नहीं उठाया तभी समझ गहता कुछ गड़डल है बात मत कर बात मत कर ज्यान से सुन उनको ढूंड़ने के लिए अपने पूरे डिपार्टमेंट को लगा दे मैंने आरकल पर ढूंड़ने को बुला है उनको जिन्दा नहीं जोड़ना उस सत्य और लड़के की फोटर मुझे वाट्सअप कर दो कि यह जो आगे मैं है यह जोड़ा कि अब देड़ा है और मरने के बाद भी वो कितनी खूपशूरत दिख रही थी, पता है, उसका इस्तमाल किये विना, मैंने उसको मार दिया, यही गलती कर दी, मैंने, क्या मोला तू? अबे तो है कहां? हाँ सर, बहुत दिर से फोन बजराता, अटेंड नहीं कि, क्या हुआ पता नहीं सर, दैमिट, एक नंबर ट्रेस करो, यह सर, नाइट फोर वन फोर, सेवन जेरो डबल डू, वर्सो आईरिया सर, दैमिट, उठा लिया है, आरके, बोल शर्मट, इदर है, उन लोगों को ढूंडने जा रहा हूं, जल्दी वर्सो आचले जा, कादिर को उठा लिया है, क्या बोल रहा है, अभी तो मैं बात करके आ रहा हूं, अरे वो सब मुझे पता है, मैं सिग्नल ट्रेस करके बता रहा हूं, तू उठा जल्दी चला जा, ठीके, जल्दी वर्सो आचले, मैं यह तो जे मार दूगा, अगे, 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 अ है थेंक्स यार है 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 सत्या से मार को दिया है श्रूति कैसे मरी बीना बताय चला गया आपकी जान बचना जरूरी है का शason में आगया हूं कादिर कादिर का के जल्दी जल्दी करो हां हां उपर चाड़ जल्दी जल्दी देख रहा हूं देख रहा हूं हाँ जा रहा हूँ कादर कादर पहुंचा के नहीं इधर का चल रहा है पता नहीं तू आने वाला था इसलिए फोन रखा था अब आ गया तू बोलेगा यह वो बोलेगा सर गुड़ आफ्टर नून सर नहीं सर वियर ओन जॉब सर प्लीज प्लीज थोड़ा टाइम दीजे हम उसे पकड़ लेंगे शक्ती वह बोल रहा है क्या वोल रहा है क्यों मारा उसे क्या खेल खेल रहे हो कितने बड़े लोगों पर हाथ डाला पता तुम्हें कादिर को अगर कुछ भी हुआ ना तो दोनों खतम हो जाओगे नहीं बोलोगे तुम दोनों को मार दूंगा मुझे सच्छा ही पता चलनी चाहिए क्यों मारा बोल रहा है ना जवाब दे नहीं ब पर दो पताता हूं बदाता हूं बदाता हूं शुर्थी को मारा मिनिस्टर का इससे क्या संबन्द है तुम जैसा सोच रहूं वैसे मिनिस्टर का कोई हाथ नहीं है पर कौन है रहे इंच्छ का कारण वह राजलक्षमी मेडम है क्योंकि 10 प्लस टू पबलिक एक्जाम में मुंबई में स्टेट में वाले बच्चे को सेलग्ट करके प्री में सीट देते हैं यह बोलके मैडम एडमिशन देती है क्या हुआ कुमारन डल क्यों है कि कुमारन माबाप से अलग रहना तकलिफ है ही लेकिन लाइफ में आगे नहीं जाना है क्या डॉक्टर या कलेक्टर नहीं बनना है अब यह स्कूल यह तुम्हारी फैमिली है तुम्हारी मां पिता जी बहन यह लोग जैसे तुम्हारा खयाल वैसे ही मैं रखूंगी ठीक है इसका नाम क्या है शुरूती माड़ी तुम बात नहीं कर सकती कोई बात नहीं जो बात किये वगर रहते भगवान के समान होते हैं प्लस वन की क्लास मैडम के स्कूल में सिर्फ नाम के लिए पढ़ने वाले बच्चों को प्लस टू की हिश्चा देते हैं क्या हो रमेश क्यों रो रहे हो हाफ एक्जाम में 55% ही मार्क मिला है इसमें क्या है नेक्स टाइम ज्यादा पढ़के अच्छे से मार्क लेके आएंगे 65 के नीचे रहेंगे तो ब्लैक हॉल में बेजेंगे ब्लैक हॉल मतलब एक दिन में 18 गंटे की पड़ाई सई से खाना नहीं सई सो नहीं सकते हैं किसी से बात भी नहीं कर सकते हैं यह सब जानकर कुमार नाम का लड़का होस्टल छोड़कर घर जाने की जित करने लगा क्यों घर पे जाना हूँ घर पे जाना हूँ ऐसी जित कर रहा था कितना बोल रहा हूँ फिर भी जित कर रहा है सुनी नहीं रहा है क्यों बेटा वाट्स यर प्रॉब्लम मुझे यह नहीं रहना मैडम मुझे घर जाना है आई वाट टो गो हॉम बेटा टेंथ में तू स्टेट फ मार्क वार तो भी बहुत मारते हैं एक मार्क और एक ही मार्क से फरक पड़ता है यहां हंड्रिड मार्क सी चाहिए जा पढ़ाई कर जाना में बोलके समझाओ मेडम मेरी पार चुरिये मेडम पुझे नए ये लगाप्या रुप ये शर्टाम पुझे मेरे या पुझे जा पढ़ा ही पर लेगे थाखिये हुझे जोटु है है जोटु मेडम क्या गया हो गया क्या साल में इसके जैसे एक दो आ ही जाते हैं बच्चों के बीच जगडा हुआ उसके दिल को ठेस पहुची और उसने आत्महत्या कर ली मेडम आरके कादिर को फोन करना बाकी वह सब समभाल लेंगे लड़कों के साथ जगड़ा वह इसलिए उसके दिल को ठेश पहुची उसने हाथ मत्या कर ली ये बोलकर उसकी बौड़ी को घर बेज़ दिया गया और उन लोगों ने मान भिलिया था बहुत दिनों के बाद हमारे स्कूल से पड़ा हुआ एक लड़का कुमार की सच्चाई जान गया उसने इस उसकी बेहन को बता दी और वही न्याय माजने के लिए कुमार की बेहन मैडम के पास आई थी उह कुमारन के सिस्टर क्या चाहिए मैंने मारा यह कौन सी नहीं स्टॉरी हो फ्रेंच के साथ जगडा करके अपमानित हो Tianji जा लिए तेरे दुख हो रहा है किसे तुझे या मुझे पांच लाकी सिट फ्री में देकर पढ़ने को बोला तो मर गया तेरा भाई दुखसान तो मेरा ही हुआ इसके पांच प्रूफ है मरते दम तक ही हमें नहीं छोड़ेगी कादिर हां कहा था बात कि ये बगर रहने वाले भगवान समान होते हैं इसलिए भगवान के पास भीज रहे हैं शुरूती को मार कर कि वो एक्सिडेंट में मर गई है पुलिस को ये भी हैकीन दिला दिया लेकिन उसके भाई के फ्रेंड ने मिनिस्टर को सारी सच्चाई मेल करके बता दी ये तुम्हारे स्कूल में पढ़े हुए एक स्टूरेंट की कंप्लेंट है लोग प्रियता के साथ कंप्लेंट भी आती है सर आप पर भी तो कितनी सारी उंगलिया उठती है ना रोज प्रजातंत्र में कोई भी किसी के उपर कंप्लेंट यह सकता है लेकिन इसके लिए प्रूफ चाहिए यह तुम्हारे नाम का CBSI में आया हुआ रिपूट है तुम्हारे स्कूल में बार बार होने वाली आत्पत्या फीज गोलमाल डोनेशन यह जो बच्चों को पढ़ाने के नाम पर प्लैक हॉल में तुम लोग जो टॉर्चर करते हो इन सभी चीजों का प्रूफ है इसमें यह मुझे डराने के लिए या समझाने के लिए आप एक शिक्षा मंत्रे से बात कर रही है यह बात ध्यान में रखिए आप शिक्षा मंत्री हो ना कोई भगवान तो नहीं हर एक चीज का भाव है सर वार्स दिल क्या चाहते हैं आप सिर्फ एक ताला आपके सारे पीछे कितने लोगों का रोना है वो मुझे ही पता है तुम्हें मेरे बारे में पता नहीं है मैं कौन हूँ जानती हो उधर देखो वो जो नेता तीन लोगों को खाना परोस रहे हैं, उसमें से एक मैं हूँ कॉन्वेंट में पढ़के बाप के पैसों को बचाने के लिए राजनीती में नहीं आया हूँ एक चावल के दाने के लिए स्कूल गया हूँ खाये हुए दाने को धोका नहीं देना चाहिए, इसलिए इस पदपर आकर पब्लिक की सच्चाई से सेवा कर रहा हूँ किस से सौदे की बात कर रही हो? पाप पुन्य का हिसाब करेंगे, तो बिजनेस कैसे करें? बिजनेस, स्कूल चलाना बिजनेस नहीं कहलाता है, वो एक सेवा है, शिक्षा देने वाला भगवान कहलाता है, और तुम सब लोग भगवान के समान हो कौन से भगवान को? स्पेशल टिकेट बगर देख सकते हैं, सर तुमसे बहस नहीं कर सकता सो, कुछ फैसला करके ही मुझे बुलाया होगा, बात करके टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, मेरी इंस्टिट्यूट को बंद करके दिखाईए चालिस साल राजनीती का एक्स्पिरेंस है, तुम पहली चाल चलोगी तब तक मैं तीसरी चाल चल चुका रहूँगा, सारे स्कूल बंद किये तो क्या होगा मुझे पता नहीं है क्या मेरी इंस्टिट्यूट में 20,000 स्टूडेंट पढ़ रहे हैं, अगर तुमने ये बंद की तो बीच रास्ते पर आ जाएंगे, कितनी माओं ने मंगल सुत्र तक गिर्वी रखकर फीज भरी है, उनको क्या जवाब दोगे? आपका फैसला बच्चों को भारी पढ़ेगा, च जल बाज़ी करके मैं तुम्हें दंड नहीं देना चाहता, बच्चों का फ्यूचर स्पॉइल नहीं करना चाहता, तुम्हें एक महिने का टाइम दे रहा हूँ, इसी में तुम्हारे सारे प्रशासन को गवर्न्मेंट के हवाले कर दो, और हो सके तो दंड से बचो, मुझे सकसिस पसंद है, सरेंडर नहीं, तुम्हें शनी पकड़ लेगा, गले में पथर बानकर समंदर में कुदना अच्छा नहीं है, सुन्दर है या गटर, मुझे पता नहीं, जल्द ही सारे पबलिक को बता दूँगा, एक महिना नहीं, सिर्फ एक हफता मिलेगा, गेट आउट मंत्री साहब, इमानदारी इतनी भी अच्छे नहीं, मैं एक सत्यवादी हूँ, और हमेशा सत्यवादी ही रहूँगा मैडम, वो मुझे एक हफते का टाइम दे रहा है, मैं उसे चार दिन का टाइम दे रही हूँ, चौथे दिन मेरे स्कूल की घंटी बजने से पहले, उसकी घंटी बजनी चाहिए, उड़ा दो कैसे मैडम, जैसे कलेक्टर को मारा, सिम काड रेड़ी करो उसे शक्ती ने हमारी जैव काड कर ले लिया, इसलिए हम उसका पीछा खर रहे थे, आज का दिन ये आकरिद दिन मिनिस्टर को खतम करने का दूसरा प्लान बनाया है, कैसे भी उसे खतम कर देंगे साहब, इंस्पक्टर सत्या बात कर रहा हूँ आजा, आजा, पिल लोगा को खतम करते, शक्ती निकल, आजा, आजा, आजा भीृऔर, जाओर, आजा, आजा, आजु हाँ मेरी सारि गवाईपा इननने का रिकोड़् कर दूसरारी है, इनका छोड़ समाज़ फिल्हे फिल्हे, प्रहोड बश्रीर का ले, विए! और अच्छु आख लूए प्षाइश आख तो नियुक्र हुआ ऐघ्र अब खाल स्यर्व OH, OH! Sir! Sir! एक evidence था वो भी गया प्रूफ नहीं कर सकते Sir, कर सकते, Sir कि इन्होंने जो इल्जाम लगाय मों कुबूल है आपको उन्होंने जो बोला वो कबूल कर सकती है और यह गलत है जिसा जरूरी नहीं है गुनाहों को प्रूफ करने के लिए एविडेंस रहे सजा देने के लिए वही बहुत है कटघरे में खड़ी ये वर्यत बहुत बड़ी किर्मिनल है और इसे प्रूफ करने के लिए मेरे पास कई एविदेंश है यू एविदेंश के अलावाँ कोई और एविदेंश है आपके पास य家 फॉओ सबीत करने के लिए इतने सबूत काफी है o a second you can cross it thank you पढ़ाई करो पढ़ाई करो किसी भी हालत में पढ़ाई करो हमारे देश में यही कहा जाता हे शेक्षा देने वाला भगवान कहलाता है इन्हों ने भी यही कहाता और अपने आपको शीक्षा की देवी समझती हैं लेकिन अगर कोई क्षान्हीizer खल्ँ सब्सक्राइद क्राइब Ben talented went for लेकिन कहीं भी क्वेज्ड स्कूल मैं स्लाइड स्कूल है क्या इस देश में जनसmore के रीचों के स्वेन्ट स्कूल ज्यादा होने चाहिए uc़ साल हमारी सरकार कॉम से कम 10 10-20 परसेंट गवर्मेंट स्कूल बंद कर रही है 1947 में हमारा देश आजाद हुआ था सतर सालों के बाद भी क्या हमें सिक्षा का अधिकार मिला सवाल पूछने के पर्मीशन चाहती हूं पर्मीशन ग्रेंटेट नमस्ते जी नमस्ते ये जो राज लक्षमी जी है इनके गुनाहों का पता आपको कप और कैसे चला इनके इंस्टिटूशन का जो पुराना स्टूडेंट है उसने मुझे मेल के द्वारा कंप्लेंट भीजा मैंने इंक्वाइरी करके देखा तो वो सच निकला और पूछताज कर रहा था तो इसी बहन ने मुझे मारने की कोशिश की थी उनके गुनाहों का पता लगते ही जज ने अगर फैसला सुना दिया तो जेल जाने के बाद उनके स्टूडेंट का क्या होगा बरबाद हो जाए कियूं गवर्मेंट शामिल नहीं करेंगे पबलिक को सरकारी नौकरी चाहिए मैडम सरकारी दामात चाहिए सरकार फ्री में देने वाली सभी सुवईध़ाएं हर किसी को चाहिए होती है सिर्फ सरकारी स्कूल छोड़गर और यहाल क्यों है अच्छी जगह नहीं अच्छे गलत ही है लेकिन उन गलती की तो मालिक उसे डाटता नहीं है क्या ऐसे ही हम लोगों का मालिक कौन है जो वोट देते हैं वही ना हमने गलती की तो हमें भी ढाटना चाहिए वाइन शॉप में पांच रुपया जादा लिया तो आधा घंटा जगडा करते हो वही पब्लिक एक स्टूडेंट के साथ कुछ गलत हुआ तो साथ देती है क्या ऐसा करने से डरती है क्योंकि उनके बच्चे को वहां से निकाला जा सकता है किसी भी पेरेंट में इतनी हिम्मत नहीं है जो अपने बच्चे का साथ देकर कंपलेंट करे हाथ पर हाथ धरे बैट जाते हैं सर अपने देश में 119 प्रकार के सर्विस टैक्स है कोई भी चीज खरीदो तो टैक्स लगाते हैं वही लोग शिक्षा सही नहीं मिल रही है इस बात को लेकर जगड़ा करते हैं क्या सत्तर उड़ पार्टी विपक्ष पार्टी ये सब देखकर चनता की हीट के लिए जगड़ा करेंगे तो जरूर बदलावाएगा बड़े बड़े नेताओं के त्याक के कारण हमें ये आजादी मिली है उनके आदर्शो पर चलने को कहा तो उनके पुतले के सामने खड़े होकर सेलफी निकाल कर हसते रहते हैं मैं एक ही बात कहूंगा जब तुम लोग वोट डालने का पैसा लेते हो तभी तुमारा अधिकार खतम हो जाता है जब आप अपने अधिकारों का महत्व जानेंगे उन अधिकारों को समझेंगे तब बडलाव आएगा पबलिक को बडलाव लाने के लिए बोल रहे हैं आप सिक्षा मंतरी होके जिक्षव विभाग में बदलाव नहीं ला सकते हैं क्या? साहब, मैं एक्षन लूँगा तो बदलाव आएगा, लेकिन मेरे डिपार्टमेंट में नहीं, मुझे दूसरे डिपार्टमेंट में भेज देंगे. साहब, सरकार एक कार की तरह है, उसमें पब्लिक के द्वारा चुने गए ड्राइवर ही है, लेकिन पब्लिक क्या करती है, हमें पीछे के सीट पर बिठा कर हमें घुमाती रहती है, साहब, मैं कुछ भी जादा बोल देता हूँ, तो फिर सब मिलकर मुझे माफी मांगने के लिए बोलेंगे, मैं माफी नहीं मांग सकता, इसलिए मुझे क्षमा कीजिए, और मुझे जाने दीजिए, ठीक है, आप जा सकते हैं, धन्यवाद, अभी और गवाहों के पूछताज करना बाकी है, यह रॉनर, पूछिया, मेरा नाम रवी है, इनके स्कूल में मेरा बच्चा है, जब बच्चा पैदा हुआ, बच्चे ने दूद पिना छोड़ा नहीं था, तभी इनके स्कूल में मेरे बच्चे का एडमिशन किया, वो भी दो लाग रुपे देकर, अभी वो साथवी में पढ़ रहा है, चालीस अजर रुपे लेते हैं सर, पर बिल चार अजर का ही देते है, बीस रुपे का स्टिकर लगा कर 200 रुपे में बेचते हैं सर, नोटबुक फेस, कवर फेस, लेबल फेस, इनके लिए सिर्फ एक ही बात है, पैसा, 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 मैंने बीबी का मंगल सुतर गिरवी रखा सर, दूसरे स्कूल में डालना चाहिए ना, उदर अबर कितना पैसा लेगा क्या पता, स्कूल से दो कली छोड़कर हमारा घर है, लेकिन ये लोग बुलते होस्टल में एडविशन लेना जरूरी है, घर के पास जो भी गवर्मेंट स्कूल है, उसमें दाखिल कर देना चाहिए यह नहीं हो सकता है, हमारे अपार्मेंट में 100 टेनेंस हैं, उदर के बच्चे अच्छे इंगलिश, अच्छे स्कूल, अच्छी पढ़ाई, अच्छे युनिफॉर्म, ऐसे रहते हुए स्कृप मेरा ही बच्चा, अगर गवर्मेंट स्कूल में पढ़ता है, तो मुझे शर हमारा लड़का भाग गया है, ऐसा बोलकर स्कूल में जफ़न कर दिया, यूर ओनर, इस स्कूल में तीन आत्मत्याय हो चुकी है, दो मर्डर को आत्मत्या जैसा बना दिया गया है, जिसे बात करना नहीं आता है, उसके लड़के को बेरहमी से मार दिया जाता है, इससे भी पैसा वसूल करना, घपला करना, ज्यादा फीस वसूल करना, ऐसे सभी गुनाहों का पता चल चुका है, इन सभी को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, यूर ओनर, मेरी आप से यही दरख्वास्त है, अपनी सफाई में कुछ बोलना चाहती है, हमारे गाउं में बकरे की बली चड़ाने से पहले बकरे से पूछते हैं कि काटे के नहीं, अगर वो पर्मिशन देता है, तो ही काटते हैं, उसी तरह आप पूछ रहे हैं, कोल्ट का मजाग उड़ाने से आपको कड़ी सजा हो सकती है, मैं कानून से ज्यादा नसीब को मानती हूं, वरना एक साधरन क गवर्मेंट स्कूल में 20 पानी की टंकियां, कम से कम 100 टॉइलेट्स होने चाहिए, है क्या, यार ओनर, 2013-2014 के हिसाब से 37,000 गवर्मेंट स्कूल है, उसमें से 1400 गर्ल स्कूल, 4700 बॉइज स्कूल, इन स्कूलों में एक में भी टॉइलेट रूम नहीं है, पता है, साहब इसक की तूलना में प्राइवेट स्कूल कुछ भी खराब नहीं है, तिरुवर्ना मलाई, मदुराई, इरोड, उटी, कन्यकुमारी, तेनी, तिंडककल, करूर, कलकुर्ची, सेलम, इन में 78 से ज्यादा प्राइवेट स्कूल बंध है, अब आप ही बताईए, ऐसी हालत में लोग कहां जाएंगे? प्राइवेट स्कूल चलाना इतना आसान नहीं है, कितना धन किधर डालना है, कितना चड़ाना होगा, किधर उतारना होगा, किसको कैसे मारना है, किसका क्या विकने से, एक रुप्य को कैसे डालना है, कैसे वापस लेना है, उसका एक रूल बुक है, हजार भी फेमस स्कूल और कॉलेज एड दे रहा है क्या नहीं न दे रहा है क्योंकि दस तारीक को फॉर्म दे रहे है ऐसा सुनते ही एक तारीक को ही लाइन में खड़े हो जाएगा पब्लीक इस कट घरे में खड़े ये तीन पैरेंट्स और जो नहीं खड़े रहे वो तीस अधार क्या गलत है तो ये गलत ही पब्लीक की है क्या हाँ पब्लीक की ही है जैसे मिनिस्टर साहब ने बोला अपनी पब्लीक कुछ भी खरी दे तो वह दुकान का सामान ही क्यों नहों टेलिफॉन का विल ही क्यों नहों तीन परसेंट टैक्स भरते हैं चोटा सा हिसाब यूर अपने देश की जनुसंख्या 128 करोड इसमें 50 करोड लोग 10 रुपे की चीज लेगे तो भी 15 करोड एक दिन का और 15 करोड के हिसाब से एक साल के 5,475 करोड टैक्स हम भर रहे हैं किस के लिए उपियोग करना है। शिक्षा के लिए। लेकिन पबलिक कहा मानती है। शिक्षा हमारा अधिकार है, फ्री में दो मांगा क्या? हमारे देश में शो के लिए मरियादा है यूर इसी रूम में खाना प्लैटफॉर्म पे बेशने वाला गाम है। पहले पब्लिक सुधरने दो फिर गवर्मेंट सुधरेगी उसके बाद में हमारे बारे में सोचना एड़ोकेट सुगंधा आप कुछ कहना चाहते हैं येस योर ओनर जिन्देगी में बिना किसी पढ़ाई के बिना कोई संगर्ष किये इन लोगों ने सब कुछ पा लिया तो पर शिक्षा की कीमत ये क्या समझेंगे जिसको इस चीज की कदर होती है वही इस बात को समझ सकता है माबाप कितनी कठिनाई से अपनी उलाद को पढ़ाते हैं इन जैसे लोग क्या जाने हजार बमों की ताकत रखता है पबलिक का संगर्ष वो भटा तो देश सह नहीं इनका अपरात अक्षम में है इसलिए इनने कड़ी से कड़ी सजा सुनाईए यॉर ओनर आपके इस फैसले पे हमारे पूरे देश का भविश्य निर्भर है हमारे देश में एक ही शिक्षा प्रणाली एक ही सिलिबस एक ही यूनिफॉर्म और एक ही फीस होनी चाहिए ये एक सपनी जैसा होगा आपके एक निर्णय पे पूरे देश की नज़र टिकी हुई है यॉर ओनर हमारे देश की आम जनता जो अपने बच्चों को महंगे स्कूल में बढ़ती नहीं करा सकते उनके बविश्य को ध्यान में रख्ये ही अपना फैसला सुनाईएगा कि अधक इस केस को छे तारीफ तक ठगित किया जाता है आज कि औरम ओर मुझ पर गुष्सा हो अपने बच्चे के सीट के लिए प्याएधि मैंने मना कर दिया समश्या हो तो बात करके खत्म करते हो तुम बात करने की समस्या नहीं हो कंड़र करने कि तुम्हारे सिनियर को आने को बोलता हूं आपके उपर लगाया गया है आप उसके बारे में क्या कहना चाहती है मैम यह अगनी प्रवेश है निकल जाओंगी मैं लेकिन ओपोजिशन लॉयल के पास आपके खिलाब काफी सबूत है वो प्रूफ ही तो दे रहे हैं ना लेकिन भगवान मेरे साथ है इस केस को तोड़ने के लिए मुझे दो दिन काफी है चक्ति सर इन लोगों को जिन्दा नहीं चोड़ना चाहिए हमारे देश में और चार को दख्री सब्सक्राइब करने वालों को मैं जानता हूं किसको यसे मारना अच्छी तरह जानता हूं जस बजे सार आजेंगे मैं बात करूं कि मैं अलो कि से वो कई बड़ा प्रॉब्लेम नहीं है अधा है कि है अरे कौन है? ट्राइवल अरे हेल्प कारी को रोखो कारी को रोखो कोई कारी को रोखो कारी को रोखो कारी को रोखो कारी को कारी को ए छुटे अंकल तुझे अपने बाप के जैसा बड़ा कलेक्टर बनना चाहिए नहीं आई वाट तो विकम असाइंटिस कारी कारी को रहाएं मुटे थे अपने खुटे झाल झाल